Hello EVERYONE and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में एक और तरीके के ऑटोमेशन को सेटअप करने की हम लोग कोशिश करेंगे। सिनेरियो कुछ इस टाइप का है कि अगर गूगल शीट के अंदर हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन है in the form of name, email और फोन नंबर, और हम ये चाहते हैं कि वो जो फोन नंबर गूगल शीट में मेंशन्ड है या उस गूगल शीट के अंदर ऑटोमेटिकली इस टाइप से जो इंफॉर्मेशन है वो रेगुलरली पॉपुलेट हो रही है, तो हम चाहते हैं कि इस फोन नंबर के ऊपर ऑटोमेटिकली एक Whatsapp मैसेज जो है वो चला जाए। जैसे यहाँ पर कोई दूसरी जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर मेंशन हो, उसका जो फोन नंबर है उसके ऊपर Whatsapp का एक ऑटोमेटेड मैसेज जो है वो चला जाए। अब इस टाइप के ऑटोमेशन को सेटअप करने के लिए हमारे पास जो ट्रिगर और जो एक्शन की डेफिनेशन है वो कुछ इस तरीके से है कि once a new row is added in Google sheet, तो एक जो हमारी एप्लीकेशन इस पर्टिकुलर ऑटोमेशन की बन जाएगी वो एक एप्लीकेशन तो हमारी गूगल शीट बन जाएगी, और दूसरा जो हम लोगों को ऑटोमेटेड Whatsapp मैसेज भेजना है वो विद द हेल्प ऑफ हम लोग ए आई सेंसी का जो प्लेटफॉर्म है उसके थ्रू हम लोग भेजेंगे। सो जो दूसरी हमारी एप्लीकेशन है जिसमें एक्शन हम लोग या जिसके थ्रू हम लोग एक्शन को डिफाइन करेंगे, that is basically A I Sensi. तो यहां से सीधे हम लोग आ जाएंगे हमारे Pabbly के डैशबोर्ड के ऊपर, Pabbly Connect के डैशबोर्ड के ऊपर, और यहां पर हम लोग को ये जो हम लोगों ने भी कंडीशन डिफाइन करी इसको एज अ वर्कफ्लो सेटअप करना है और प्रैक्टिकली इस पूरे ऑटोमेशन को हम लोग सेटअप करेंगे। तो यहां पर हम लोग हमारा जो वर्कफ्लो और ऑटोमेशन है उसको डिफाइन कर देंगे। हम लोग मेंशन कर देते हैं यहां पर Google sheet to WhatsApp automation, WhatsApp automation. आप अपने अकॉर्डिंग इसका नाम जो है वो रख सकते हैं। मैं इस पर्टिकुलर वर्कफ्लो को क्रिएट करूंगा और उसके बाद हम लोगों को हमारा जो ट्रिगर और एक्शन है उसको डिफाइन करना है। तो हमारी जो ट्रिगर की एप्लीकेशन है दैट इज गूगल शीट्स, तो हम लोग यहाँ पर गूगल शीट सेलेक्ट कर लेंगे। और सो गूगल शीट को सेलेक्ट करने के बाद हमें हमारा जो ट्रिगर इवेंट है उसको हमें डिफाइन करना है। अब ट्रिगर इवेंट जैसे अभी हम लोगों ने बात करी थी कि जैसे ही हमारी शीट में कोई इंफॉर्मेशन जो है वो पॉपुलेट होगी, यहां पर हम चाहेंगे कि एक ऑटोमेटेड मैसेज जो है वो चला जाए। तो जो ट्रिगर की कंडीशन है वो बेसिकली यहां पर जो रो ऐड हो रही है, अपडेट हो रही है, उसको हम लोग डिफाइन करेंगे एज अ ट्रिगर। तो मैं वापस आ जाऊंगा, ट्रिगर इवेंट में हम लोग जाएंगे और न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो को हम लोग यहां पर सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसके बाद हमें गूगल शीट को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास वेबहुक यूआरएल है, इसको हमें कॉपी करना है और वापस आ जाना है शीट के ऊपर, और एक्सटेंशन में जाकर आपको यहाँ पर जो आपका Pabbly Connect वेबहुक्स का एक एक्सटेंशन होता है उसको आपको ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर आप सिंपली टाइप कर दीजिएगा Pabbly Connect, यहाँ पर हम लोग Pabbly Connect टाइप करेंगे और ये वाला जो आपका एक्सटेंशन है इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। Once this extension is installed आपको वापस आना है एक्सटेंशन के ऊपर और आप एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा। उसके बाद आपको वापस एक्सटेंशन के ऊपर आना है, Pabbly Connect वेबहुक्स के ऊपर जाना है और इनिशियल सेटअप जो है उसको आपको ऑन करना है। अब इनिशियल सेटअप के थ्रू इस शीट की जो इंफॉर्मेशन है वो हम Pabbly Connect के प्लेटफॉर्म के अंदर भेजने वाले हैं। तो जो वेबहुक है उसे हमें यूज करना है। जैसे ये वाला हमारा वेबहुक था, हमने इसको कॉपी कर लेना है और वापस आ जाना है और यहाँ पर हम वेबहुक का यूआरएल जो है वो मेंशन कर देंगे। जो ट्रिगर कॉलम है वो फोन नंबर है हमारा, वो तो वो हो जाएगा हमारा सी, उसको भी हम मेंशन कर देंगे और यहाँ पर हम लोग क्लिक कर देंगे सबमिट के ऊपर। अब हमने ये जो इनिशियल सेटअप है इसको कर दिया है। अब इस इंफॉर्मेशन को जो यहाँ पर हमने गूगल शीट में डाली हुई है, अगर हमें इसे Pabbly को भेजना है ताकि Pabbly Connect इसको फर्दर जो है वो आगे पुश कर पाए ए आई सेंसी के थ्रू Whatsapp मैसेज के फॉर्म में, तो उसके लिए ये इंफॉर्मेशन हमें सीधे पहले Pabbly Connect में भेजनी पड़ेगी। तो उसके लिए हमें सेंड टेस्ट करना है। तो मैं सेंड टेस्ट करूंगा और वापस अगर मैं आऊंगा तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो वेबहुक का रिस्पॉन्स था उसमें आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो पॉपुलेट होती हुई दिख जाएगी। सो, अभी अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको ये एक इंफॉर्मेशन दिख रही है कि रो इंडेक्स टू में जो इंफॉर्मेशन थी यहाँ पर, ये रो इंडेक्स टू था हमारे लिए, यहाँ पर जो भी इंफॉर्मेशन थी, नेम में उम्र था, ईमेल में test at the rate Gmail dot com था और यहाँ पर फोन नंबर था। वो सेम इंफॉर्मेशन अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको वो सेम इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर दिख रही है। अब इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हमें एक एक्शन बनाना है कि हमें एक Whatsapp का मैसेज जो है वो सेंड करना है with the help of A I Sensi. तो मैं ए आई सेंसी जो है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लूंगा अपनी एप्लीकेशन के अंदर और इसके थ्रू हमें क्या करना है, एक सेंड करना है टेम्पलेट मैसेज को और ए आई सेंसी को हम लोगों को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो ऑलरेडी मेरा ए आई सेंसी के ऊपर यहाँ पर अकाउंट जो है वो बना हुआ है। अब कनेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर वापस आ जाएं, कनेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे आप। तो क्योंकि मेरा एग्जिस्टिंग कनेक्शन बना हुआ है तो मैं उसको ही सेलेक्ट कर सकता हूं, बट जब आप ऐड न्यू कनेक्शन के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर ये आपसे एपीआई की जो है वो पूछेगा कनेक्शन करने के लिए, ए आई सेंसी को Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करने के लिए। तो उसके लिए आपको एपीआई की जो है वो यहाँ पर मेंशन करनी पड़ेगी और वो मिलेगी आपको ए आई सेंसी के अंदर, मैनेज के अंदर आप जाएंगे, एपीआई की का ऑप्शन होता है और वहां पर जनरेट एपीआई की आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे अगर मैं यहाँ पर वापस जाऊं तो यहाँ पर आप देखें मैनेज के ऊपर अगर आप जाएंगे और एपीआई की के ऊपर जाएंगे तो यहाँ आपको एपीआई की मिलती है। इसको आप कॉपी करेंगे और इसको यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आप सेव कर देंगे तो आपका जो कनेक्शन है वो स्टैब्लिश हो जाएगा। हम लोग ऑलरेडी एक कनेक्शन बना चुके हैं तो मैं सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन को यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। अब जो कैंपेन का नेम है, देखिए ये रिक्वायर्ड है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। कैंपेन का नेम आपको डालना पड़ेगा। रिस्पेक्टिव मोबाइल नंबर जो है जिसके ऊपर आप Whatsapp के थ्रू आप एक मैसेज का ऑटोमेशन फायर करेंगे, वो मोबाइल नंबर आप यहां से जो भी कैप्चर हुआ है उसको डायनेमिकली यहां से पिक कर लेंगे। यूजर नेम आप अपना मेंशन कर देंगे। अगर आपकी टेम्पलेट के अंदर कोई पैरामीटर्स हैं, ए आई सेंसी के ऊपर जब भी आप टेम्पलेट्स बनाते हैं तो उसके अंदर आप कुछ पैरामीटर्स रखते हैं ताकि डायनेमिकली वैल्यूज को वहां पर भेजा जा सके। तो अगर कुछ पैरामीटर्स हैं तो उन पैरामीटर्स को आप यहां पर डिफाइन कर देंगे, that's it. Save and send test request करेंगे तो उस नंबर के ऊपर जो है वो Whatsapp ऑटोमेशन जो है वो फायर हो जाएगा। बट जैसे आप यहां पर देख रहे हो कैंपेन नेम, तो आपका कैंपेन नेम जो है वो बना होना चाहिए और उसके अंदर जो मैसेज टेम्पलेट है जो भेजनी है आपको वो भी वहां पर होनी चाहिए, अलॉन्ग विद वो मैसेज टेम्पलेट आपकी अप्रूव होनी चाहिए। तो उसके लिए जब आप एआई सेंसी के ऊपर आते हैं और यहाँ पर अगर आप जाएं टेम्पलेट मैसेज के अंदर, मैनेज के थ्रू टेम्पलेट मैसेज के अंदर, तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे जो टेम्पलेट्स हैं वो ऑलरेडी दी हुई हैं। लेट्स से आपको कुछ मैसेज भेजना है, तो अगर मैं मार्केटिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँ, हमारी जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश सेलेक्ट कर लूँ, क्योंकि जो हमारी टेम्पलेट की कैटेगरी है वो मार्केटिंग में फॉल होगी, यूटिलिटी और ऑथेंटिकेशन में नहीं। टेम्पलेट का नेम जैसे मैं अगर यहाँ पर रखना चाहूँ टेस्ट टेम्पलेट नेम, तो वो आप रख सकते हैं यहाँ पर। टेम्पलेट का टाइप हो गया टेक्स्ट और टेम्पलेट की हेडर ऑप्शनल है, अगर आप यहाँ पर मेंशन करेंगे जैसे ऑफर तो वो आ जाएगा। यहाँ पर आपको प्रीव्यू भी दिख रहा है, अगर नहीं आप मेंशन करेंगे तो कोई बात नहीं। टेम्पलेट का फॉर्मेट है, जैसे मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहूँ hi we are starting our batches from twelfth November, let's say कुछ रैंडम सा ही हम लोग मेंशन कर देते हैं। And if we want to put some call to action over here, let's say अगर हमें किसी को किसी यूआरएल के ऊपर रिडायरेक्ट करना है तो मैं यहाँ विजिट Website कर देता हूँ या गेट ऑफर कर देता हूँ। ये कॉल टू एक्शन आप यहाँ पर मेंशन कर दें और जो भी आपका जो यूआरएल है जिसके ऊपर आप यूजर को लेकर जाना चाहते हैं वो आप यहाँ पर मेंशन कर दें। तो इस तरीके से आप इसको सबमिट करेंगे तो आपकी जो टेम्पलेट है ना ये पहले अप्रूवल के लिए जाएगी, तो विद इन सेकेंड्स ये अप्रूव हो जाती है। जैसे मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाऊं तो जब ये अप्रूवल के लिए जाएगी तो आपको यहाँ पर पेंडिंग पे आकर चेक करना है, यहाँ पर आपको टेम्पलेट दिखाई देगी कि वो पेंडिंग है। जैसे ही आप सिंक स्टेटस पे करेंगे विद इन सेकंड्स ना ये टेम्पलेट आपकी अप्रूव हो जाएगी, अगर आपने कुछ गड़बड़ी नहीं करी होगी। यहाँ पर अगर मैं अप्रूव पे देखूं तो एक बैच नाम की जो टेम्पलेट है वो हम लोगों ने ऑलरेडी अप्रूव करा के रखी हुई है और इसके अंदर जो मैसेज है वो क्या है, hello we are going to start one new batch from twelfth May, thanks, और यहाँ पर एक फुटर में इंफॉर्मेशन है, and then there is a call to action. तो एक सिंपल सा टेम्पलेट हम लोगों ने ऑलरेडी पहले से ही एआई सेंसी के अंदर बनाकर रखा है। अब इस टेम्पलेट के बेसिस पर एक कैंपेन हम लोगों को बनाना है, तो वापस हम लोग आ जाएंगे यहाँ पर कैंपेन्स के अंदर, लॉन्च के ऊपर आपको जाना है और एपीआई कैंपेन आपको सेलेक्ट करना है और कैंपेन का नेम जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूँ न्यू टेस्टिंग कैंपेन, ठीक है, इस टाइप से मैं डाल देता हूँ यहाँ पर न्यू टेस्टिंग कैंपेन। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका मैसेज है, जिन भी लोगों को आप भेज रहे हैं उसके पर्पस के अकॉर्डिंग आप अपना कैंपेन नेम जो है वो रख सकते हैं। यहाँ पर केवल पढ़ाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इस तरीके से मेंशन कर दिया। Now you have to select your template, this is very important, right. तो जो हम लोगों ने टेम्पलेट अप्रूव कराई थी वही टेम्पलेट हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उस टेम्पलेट का जो नाम था वो बैच था, ठीक है, और यहाँ पर आपको उसका प्रीव्यू जो है वो भी दिख जाएगा। अब क्या करना है आपको, आपको जो आपका कैंपेन है ना उसको सेट लाइव करना है, ठीक है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपका कैंपेन लाइव होना चाहिए। जैसे अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो ये वाला हमारा जो कैंपेन है स्टॉप्ड है, ठीक है, ये वाला जो हमारा कैंपेन है ये लाइव है। तो आप देख रहे हैं न्यू टेस्ट वाला जो हमारा कैंपेन है एक वो लाइव है, तो हम चाहें तो इस वाले कैंपेन को भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इस वाले कैंपेन के अंदर जो भी हमारे टेम्पलेट मैसेज यूज हो रहा है उसको भी हम लोग सेंड कर सकते हैं। जो भी यहाँ पर रिस्पेक्टिव हमारे फील्ड्स ऐड होती जाएंगे और उनके अगेंस्ट जो भी नंबर होगा उनके ऊपर ऑटोमेटिकली Whatsapp से मैसेज चला जाएगा। सो, वापस हम लोग आ जाएंगे Pabbly के ऊपर। अब जो इन्फॉर्मेशन हमें मैप करनी है वो हमें मेंशन करनी है। लेट्स से हमारा जो कैंपेन नेम था आ, वो हम यहाँ से वापस उठा लेते हैं। एक बार ध्यान से आपको सेलेक्ट करना है। जैसे न्यू टेस्ट था आपका कैंपेन का नेम, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लूंगा न्यू टेस्ट को, और यहाँ पर हम लोग न्यू टेस्ट को पेस्ट कर देंगे, ठीक है। रिफ्रेश जो है इसको आप हटा दीजिएगा। न्यू टेस्ट आपका कैंपेन नेम हो गया और जो मोबाइल नंबर है ना आपका, ये आपको डायनेमिकली पिक करना है यहाँ से, ठीक है। तो फोन से हमारा जो मोबाइल नंबर है पिक हो गया है, प्लस मैंने आगे लगा दिया है सो दैट ये हमारा कंट्री कोड के साथ प्लस जो है वो आ जाए, प्लस नाइन वन इस तरीके से, ठीक है। यूजर नेम में हमारा जो नेम है वो चला जाएगा, जैसे नेम में जो यूजर नेम था। बाकी की चीजें मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस पर्टिकुलर टेम्पलेट के अंदर मैंने कोई पैरामीटर भी नहीं यूज किया हुआ था। यहाँ पर जो अभी आप लोगों ने टेम्पलेट देखी थी, मैं मैनेज में जाकर वापस आपको अप्रूवल में वो टेम्पलेट दिखाता हूँ। इसके अंदर कोई भी पैरामीटर्स नहीं यूज है। वहीं पर अगर आप दूसरी एक टेम्पलेट देखें तो यहाँ पर पैरामीटर्स यूज है, जैसे ये वन वन करके पैरामीटर यूज किया गया है, टू करके पैरामीटर यूज किया गया है। तो इसके अगेंस्ट हमें कोई वैल्यू जो है वो पुश करनी होती है। तो यहाँ पर हम लोगों ने इस चीज को सिंपल रखा है सो दैट आप प्रोसेस को समझ सकें किस तरीके से ऑटोमेशन किया जा सकता है Whatsapp मैसेज का। अगर आपके पास कोई इंफॉर्मेशन गूगल शीट के अंदर है तो यहाँ पर ये सारी चीजें हम लोगों ने सेलेक्ट कर ली। Now will click on save and send test request. तो जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे save and send test request, which means कि ये वाले नंबर के ऊपर एक Whatsapp का जो ऑटोमेशन है वो फायर हो जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, जैसे मैं अगर आपको वापस कैंपेन की थोड़ी सी एनालिटिक्स दिखाऊं, जैसे कैंपेन पे वापस आ जाएं तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं कि एक ऑडियंस है और एक मैसेज डिलीवर हुआ है, तो इसी तरीके से एक और मैसेज जो है वो डिलीवर हो जाएगा। थोड़ी सी एनालिटिक्स भी आपको पता चलेगी। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा save and send test request के ऊपर, बट ये यहाँ पर सक्सेसफुल होना चाहिए। तो यहाँ पर जो आपको रिस्पॉन्स दिखाई देगा उसमें भी आप देख लीजिएगा कि ये सक्सेस है या नहीं है। यहाँ पर ये जो सक्सेस है इसकी वैल्यू ट्रू हो चुकी है, ठीक है। सो ये जो हम लोगों ने ऑटोमेशन सेटअप किया है उसकी वजह से इस मोबाइल नंबर के ऊपर एक मैसेज आ जाएगा, Whatsapp का मैसेज। और अगर हम वापस आके यहाँ पर देखें तो अभी आप देख रहे हो, अभी यहाँ पर एक ऑडियंस थी, अगर अभी आप देखें तो दो ऑडियंस है और दो मैसेजेस जो है वो सेंड हुए हैं। मैं मोबाइल में भी एक बार चेक कर लूंगा, ठीक है। मैंने मोबाइल में भी एक बार यहाँ पर जो है वो, तो यहाँ पर मेरे पास मोबाइल में भी वो मैसेज आ चुका है। इसका भी मैं स्क्रीनशॉट जो है वो यहाँ पर लगा दूंगा सो दैट आप समझ सकें किस टाइप से मोबाइल के ऊपर मैसेज आए। So now every time a person और a detail is added into Google sheet, अब वो ऑटोमेटिकली भी हो सकती है, वो मैनुअली भी हो सकती है। अगर इस गूगल शीट में कोई डेटा अपडेट होगी तो because here is one setting which is send on event, जैसे ही मैं इस सेंड ऑन इवेंट को ऑन करूंगा, जैसे ही यहाँ पर कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो ऐड होगी, वैसे ही क्योंकि ये ऑटोमेशन ऑलरेडी सेटअप हो चुका है, उसी तरीके से ये वाला ऑटोमेशन जो है वो फायर होगा और जो मैसेज जाना है उस पर्टिकुलर Whatsapp नंबर के ऊपर वो चला जाएगा। सो, इस तरीके से जो हम लोगों ने केस लिया था कि किस तरीके से अगर आपके पास गूगल शीट में कोई नंबर्स हैं, कोई इंफॉर्मेशन है, वो रेगुलरली पॉपुलेट हो रहे हैं, तो किस टाइप से आप ऑटोमेटेड मैसेज Whatsapp का यूजिंग ए आई सेंसी वहां पर सेंड कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.